प्राकृतिक बेहद अनोखी और विचित्र है। जब भी कोई ये दावा करता है कि उसने प्राकृतिक को पूरी तरह समझ लिया है, तब प्राकृतिक अपना नया रंग रूप सामने लेकर आती है और हमें चौंका देती है। इन दिनों एक वीडियो काफ़ी चर्चा में है जो इस बात का सबूत है कि नेचर का हर पहलू अलग है। वीडियो में पेड़ का एक पत्ता है जो अचानक तितली बनते नजर आ रहा है। आप सोचेंगे कि यह कैसे मुमकिन है। पेड़ के पत्ते का तितली बन जाना असंभव सी बात लगती है, मगर जिस वीडियो की हम बात कर रहे हैं उसमें ऐसा ही कुछ होते दिख रहा है। हालांकि इसमें एक खास बात छुपी है, वो ये है कि ज़मीन पर पड़ी जिस चीज़ को लोग पत्ता समझ रहे थे वो असल में तितली ही है। बेशक आप ये जानकर हैरान हो गए होंगे और कंफ्यूज भी। चलिए आपको आसान तरीके से समझाते हैं। प्राकृतिक कई जीवों को छलावरण की शक्ति दी है। इन जीवों का रंग रूप इस तरह होता है कि इन्हें पहली नज़र में देखकर आपको लगेगा कि यह कोई निर्जीव वस्तु या कुछ और है। उदाहरण के तौर पर गिरगिट अपना रंग बदल लेता है जिससे वो अपने प्रतिवेश के अनुसार दिखने लगे। उसी प्रकार बाघ, चीता आदि जैसे जीवों के शरीर पर धारियां होती हैं जिससे वो लंबी घास या झाड़ियों में छुपे तो पता न चले कि वह मौजूद हैं। इसी प्रकार तितलियों को प्राकृतिक ने ऐसा रंग रूप दिया है कि वो दूसरे जीवों को कुछ अलग लगे। जिस वीडियो की हम बात कर रहे हैं उसमें वो तितली पेड़ के पत्तों जैसी लग रही है। तितली जमीन पर बैठी है, उसे शख्स काफी हिलाने की कोशिश कर रहा है मगर कुछ नहीं होता। मगर जैसे ही वो उसे पकड़कर धूप में लाता है वैसे ही तितली अपने शरीर का पिछला हिस्सा हटाकर सामने वाला हिस्सा ले आती है, जिससे उसका असली खूबसूरत रंग दिखाई दे जाता है। वो हाथ से छुड़ाकर वापस जमीन पर अपने शरीर का निचला हिस्सा ओढ़कर बैठ जाती है, जिससे वो दोबारा पत्ते की तरह दिखने लगती है। इस वीडियो को माइक हुडेमा नाम के क्लाइमेट कैंपनर ने पोस्ट किया था, जिसे तेंसु येवन नाम के शख्स ने कोट ट्वीट कर ट्विटर पर शेयर किया है। कई लोगों ने दोनों अकाउंट पर कमेंट कर अपनी प्रतिक्रिया दी है। लोग जानना चाहते हैं कि आखिर वो किस प्रकार की तितली है। I hope you guys, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you so watching video. धन्यवाद।